वो मेरा सबसे यादगार राइड है, क्योंकि मेरा पहला लाइफ का पहला लॉन्ग राइड। ओके, थोड़ा कट कर देना ये।
So hello everyone, welcome back to another most important video on JR Talks. आज आपके सामने जो इंटरव्यू में लेने वाला हूँ वो स्पेशल इंसान जो हमारे साथ इस वक्त बैठे हैं, ये है mister Bullet Singh. And actual में इनका नाम है बबलू सिंह। इनका जो यूट्यूब चैनल है वो चैनल के थ्रू इनका नाम पड़ गया बुलेट सिंह। एंड आज के डेट में जहाँ पे हम रहते हैं, जो मेरा शहर है एग्जैक्टली, जैसा आप जानते हो कि मैं बोईसर में रहता हूँ, तो बोईसर शहर के शायद सबसे पुराने और सबसे पहले व्लॉगर है, ठीक है। एंड इनके बारे में मैं क्या बताऊं, इनके बारे में अगर ये खुद स्टार्टिंग से बताएंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो सर आप आए हो हमारे प्लेटफॉर्म पे, बहुत ही अच्छा लगा। और ये मैं इंटरव्यू इसलिए भी बना रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो आप लोग डिमांड कर रहे थे, जैसा हमने आपसे प्रॉमिस भी किया था कि हम जो है हमारे यूट्यूब चैनल JR Talks के ऊपर बहुत सारे नए नए कॉन्टेंट लाने वाले। तो वो पहला कॉन्टेंट ये है कि आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से, इस इंटरव्यू के माध्यम से ये बताने जा रहे हैं हम बच्चों को कि आपको अगर अपने लाइफ में यूट्यूबर बनना है, आपको अपने लाइफ में मोटो व्लॉगिंग करनी है, तो उसकी शुरुआत आप कैसे कर सकते हो। बहुत सारे वैल्यूएबल टिप्स आज ये सर हमें देने वाले हैं, तो बहुत मज़ेदार होगा इंटरव्यू, एंड तक देख लेना, आपको बहुत मजा आएगा। तो शुरुआत करते हैं सर से। सबसे पहले sir, welcome to our channel, कैसा लग रहा है आपको?
Thank you so much मुझे बुलाने के लिए। और एक प्यारा सा इंटरव्यू यहाँ पे हो रहा है, जो कि जो बच्चे सोच रहे आगे यूट्यूब में काम करने के लिए, मोटो व्लॉगिंग स्टार्ट करने के लिए, I hope कि मैं उनको थोड़ा टिप्स दे सकूँ, थोड़ा आइडिया दे सकूँ। तो बहुत मज़ा आ रहा है मुझे भी इस इंटरव्यू में।
तो जैसे कि आपने सुना इनको, तो पहले तो मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि यार इनका जो यूट्यूब चैनल है ये तब से है जब हमने यूट्यूब के बारे में नाम भी नहीं सुना था। मैं आपको ये बताना चाहूँगा, मतलब जब हम लोग देखा जाए तो एज हमारा सेम ही है, ऑलमोस्ट सेम ही है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक बताऊंगा कि देखो जब हम लोग 11th 12th में थे या फिर फर्स्ट ईयर वगैरह में आए होंगे तो वो टाइम से इनका यूट्यूब चैनल है, ठीक है ना। कब से आपका यूट्यूब चैनल?
चैनल जो है मेरा 2015 में मैंने स्टार्ट किया था, बट उस टाइम पे मुझे पता नहीं था कि यूट्यूब में कि क्या क्या कर सकते हैं, मीन्स लाइक यूट्यूब क्या है मैं समझता नहीं था, सिर्फ यूट्यूब पता था, वीडियो देखते हैं, अपलोड करते हैं। तो 2015 में स्टार्ट किया था मैंने यूट्यूब।
तो सोचो 2015 से यूट्यूब जर्नी इनकी स्टार्ट हो चुकी है और पूरा जर्नी भी बताऊंगा यहाँ पे, पूछूंगा इनसे। लेकिन आपको मैं ये बता रहा था कि 2015 से इनकी जर्नी स्टार्ट है और वो टाइम पे शायद मेरा सेकंड या थर्ड ईयर ऑफ इंजीनियरिंग चल रहा था। तो मतलब वो टाइम पे सिर्फ हम पढ़ाई करते थे, इसके अलावा दुनिया में क्या होता है हमें मालूम नहीं था। लेकिन इन्होंने तब तक यूट्यूब की जर्नी स्टार्ट कर दिए थे, ठीक है। तो आज हम हमारे दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं कि आपने अपनी जो यूट्यूब जर्नी की शुरुआत 2015 से की है, तो आपका ये ओवरऑल जो सफ़र, जिसको हम लोग जर्नी बोलते हैं, वो कैसा रहा है?
यस,
आपने शुरुआत कैसे की? मतलब आपके मन में ऐसा सबसे पहला क्या थॉट आया कि आपने सोचा कि अभी मुझे यूट्यूब स्टार्ट करना चाहिए? तो ये हमारे बच्चे लोग बहुत इंटरेस्टेड रहेंगे। और आप अभी तक कैसे कंटिन्यूसली काम कर रहे हैं, क्योंकि लगभग 5 से 6 साल हो गया, तो आपने क्या क्या ये जर्नी के दौरान फेस किया है, ये हमें एक शॉर्ट में आप बता सकते हो बच्चों को, तो काफ़ी अच्छा लगेगा।
ओके। सब जब मैं मीन्स छोटा था, कॉलेज में था, 11वीं कॉलेज में था, तो उस टाइम पे हमारे पास फ़ोन नहीं होते थे, मतलब बहुत कम लोगों के पास फ़ोन होता था।
हाँ, यस।
तो कोई भी चीज़ देखना होता था, भाई कोई वीडियो दिखा दे, कुछ काम होता था, जैसे मैं उस टाइम पे मैं डांस करता तो मुझे डांस के वीडियो बहुत देखने होते थे, तो मैं किसी का भी मोबाइल देखते ही उसमें डांस के वीडियो देखने लगता था, और कभी कभी कोई देता भी नहीं था मोबाइल। तो फिर मुझे पता चला, मतलब पता चला कि भाई यूट्यूब तो पता ही था, लेकिन यूट्यूब पे वीडियो भी डाल सकते हैं सब, हब मतलब यूट्यूब पे सब कोई वीडियो डाल सकता है, मुझे ये पता नहीं था। तो जैसे मुझे पता चला तो मैंने यूट्यूब पे अपने डांस के वीडियो डालना चालू कर दिया कि मैं किसी को बता सकूँ मैं भी डांस करता हूँ, ये देखो मेरा डांस का वीडियो, क्योंकि उस टाइम पे मेरे पास फ़ोन नहीं था।
मतलब मैं आपको एक सेकंड के लिए यहाँ पे मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ। मतलब आपने सुना, इन्होंने बोला कि इन्होंने जो यूट्यूब चैनल की शुरुआत की थी वो अपने डांस वीडियो से की थी, और आज के डेट में हम जो ये इनको जानते हैं वो एक्चुअली हम जानते हैं इनके मोटो व्लॉगिंग के थ्रू, और काफ़ी ज़्यादा जो फेम मिला है इनको वो ज़्यादातर शायद मोटो व्लॉगिंग के थ्रू मिला है।
मोटो व्लॉगिंग की वजह से मिला है।
तो सोचो इनकी जो शुरुआत हुई थी वो एक डांस के रूप में हुई थी, तो वो डांस से कैसे इन्होंने कन्वर्ट किया, व्लॉगिंग पे कैसे आए, वो भी जर्नी सुनेंगे, काफ़ी मज़ेदार होगा।
सो डांस का वीडियो अपलोड करता रहा यूट्यूब पे, दोस्त लोगों को वीडियो दिखाता रहा। फिर धीरे धीरे ऐसे करते करते जो हमारा डांस क्लास है वो समर मतलब स्कूल की गर्मियों की छुट्टी में कैंप ऑर्गेनाइज करता था, तो फिर बच्चों के साथ कैंप के वीडियो स्टार्ट कर दिए, बच्चों को पिकअप करना, उनका स्विमिंग क्लासेस एंड ड्रॉप करना, तो ये सब भी चलता रहा। तो उसके बाद जब मैंने देखा, मतलब ऐसे एक दिन क्लास में बैठा था तो मैंने बाकी लोगों के वीडियो देखे, तो एक बंदा लाइक फ़ोन लेके ऐसे बता रहा था कि मैं आज हम यहाँ पे आ गए हैं, यहाँ घूम रहे हैं, यहाँ पे खा रहे हैं। तो मुझे समझ नहीं आया कि ये क्या दिखा रहा है बंदा, अपनी लाइफ क्यों दिखा रहा है लोगों को कि मैं ये खा रहा हूँ, मैं वो पहन रहा हूँ।
अच्छा जी जी,
तो मेरा एक दोस्त है, तो उसने मुझे बताया इसको व्लॉग बोलते हैं, मतलब अपने डेली रूटीन को कैमरे में शूट करके लोगों को दिखाना अपना डेली लाइफ, उसको व्लॉग बोलते हैं।
ओके। मतलब आपको उस टाइम के पहले नहीं पता था कि एग्जैक्टली व्लॉगिंग होता क्या है। हाँ हाँ।
होता क्या है, हाँ, मुझे बस डांस के वीडियो अपलोड करना, कैंप के वीडियो अपलोड करना वो पता था। तो जैसे मुझे पता चला इसको व्लॉग बोलते हैं, फिर मैं सोचा मीन्स लाइक घूमना फिरना तो मुझे भी पसंद है। उस टाइम मेरे पास स्कूटर था, एक स्कूटर था जिसको स्कूटी बोलते हैं आप लोग, तो वो स्कूटर पे मैं भी घूमता था, स्कूटर पे लॉन्ग राइड जाता था, शिरडी, त्र्यंबकेश्वर, मुंबई घूम के आता था। घूमने का शौक पहले से था, लेकिन उसको यूट्यूब पे व्लॉग्स बना के डालना वो पता नहीं था। तो मैंने फिर जैसे मुझे पता चला तो मेरे व्लॉग आने चालू हो गए छोटे मोटे, मेरे स्कूटर के ऊपर, मेरे सर की बाइक थी उसके ऊपर। फिर वहाँ से वो प्रॉपर व्लॉग की जर्नी चालू हो गई। लेकिन उस टाइम पे कंटिन्यू नहीं आता था, हफ्ते में दो एक बार आते थे। फिर आगे जाके जब समझ आया कि यूट्यूब से क्या क्या कर सकते हैं, तो फिर कंटिन्यू चालू हो गया और आज तक व्लॉगिंग डेली चल रहा है।
सो जैसा कि आपने सुना कि काफ़ी मोटिवेशन भी है, क्योंकि देखो अगर आप बच्चे लोग हमेशा मुझसे पूछते हैं कि सर मुझे ये स्टार्ट करना है, तो बहुत सारे बच्चे कमेंट भी कर रहे थे कि सर हमें यूट्यूबर बनना है या फिर ब्लॉगर बनना है। तो एक जो जर्नी की इन्होंने शुरुआत की थी, कैसे एक नॉर्मल सा डांस करने वाला इंसान अगर थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन अगर उसको मिल रहा है ब्लॉगिंग क्या होता है एग्जैक्टली, तो उन्होंने क्या किया, ब्लॉगिंग को सीखा कि सबसे पहले ये एग्जैक्टली होता क्या है, एंड उसके बाद उस पर वर्क करना शुरू किया और आज इतने सक्सेसफुल पोजीशन पे बैठे हैं। ठीक है, अच्छे खासे सब्सक्राइबर है, मोर देन 4,70,000 सब्सक्राइबर्स आज के डेट में इनके चैनल पे है। जाके देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, बहुत अच्छा लगेगा आप लोग को भी जाके देख लेना। एंड मेरा जो दूसरा सवाल है, चलो जर्नी आपने बता दी, काफ़ी अच्छा लगा हमें देख के, तो मेरा जो नेक्स्ट सवाल जो होगा वो ये होगा दोस्तों कि आपको YouTube पे अभी आप काम कर रहे हो, आप ब्लॉगिंग कर रहे हो, तो आप YouTube को लेके आगे क्या सोच रहे हो कि आपकी क्या एक ड्रीम है, एक्सपेक्टेशंस क्या है कि आप किस प्रकार YouTube अपने जर्नी को आगे लेके जाओगे?
अभी के टाइम को देखते हो, मतलब जैसे कि 2 साल से लॉकडाउन लग गया था। लॉकडाउन से पहले मैंने पूरा 100% यूट्यूब में दिया था, मेरा सारा का सारा फोकस यूट्यूब पे था और अच्छा खासा मैं अर्निंग भी कर रहा था यूट्यूब से। यस, तो ये अर्निंग पे मत जाना, पहले मेहनत पे जाना।
वो भी सवाल आएगा, नहीं वो सवाल पूछेंगे हम।
तो फिर 100% यूट्यूब था, उससे अच्छा फेम भी मिल रहा था, अच्छा काम भी हो रहा था।
<laughs>
लेकिन जैसे लॉकडाउन हुआ तो उसके बाद मुझे समझ में आया कि आदमी को एक काम पे नहीं, मल्टी काम पे, मतलब कम से कम 2-3 काम में होना चाहिए कि एक काम बंद हुआ तो दूसरे काम पे आप फोकस कर सको, तो वो कुछ भी हो सकता है।
ओके,
तो जैसे मैं फोटोग्राफी भी करता हूँ जो यूट्यूब से पहले करता था, तो अभी क्या होगा कि अभी मैं फोटोग्राफी में भी हूँ और यूट्यूब में भी हूँ, लेकिन मेरा आगे का प्लान है कि मैं वापस 100% यूट्यूब में जाऊँ और पूरा दूँ, क्योंकि मुझे विश्वास है और लोग भी हैं जो यूट्यूब में आज 100% काम करके बहुत आगे तक पहुँचे हैं।
आ जा रहे।
और आज के टाइम पे सोशल मीडिया बहुत ही स्ट्रांग है यार, ऑलमोस्ट सोशल मीडिया सबसे आगे है और सबूत आपके सामने है यहाँ पे। <laughs>
सो काफ़ी अच्छा लगा आपका यूट्यूब को लेके आगे भी बहुत सारा ड्रीम है। और एक बहुत अच्छी बात इन्होंने कही जो मुझे भी काफ़ी अच्छी लगी और मुझे लगता है आप लोग को भी ये चीज़ सीखना चाहिए, जो कि है मल्टीटास्कर बनना। क्योंकि आप आज के डेट में अगर मल्टीटास्कर नहीं रहोगे और सिर्फ एक काम के ऊपर डिपेंडेंट रहोगे तो हो सकता है कि अगर वो काम बंद पड़ जाए किसी भी सिचुएशन में तो आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर हैंडल करना पड़ेगा। तो वो ना हो, इसीलिए आपके पास अगर टैलेंट है तो आप अपने आप को मल्टी टैलेंटेड बनाओ। सबसे पहले बहुत सारे स्किल्स है वो सीखो, एंड आप 2 से 3 काम एक साथ करोगे तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा फील होगा। ठीक है, तो चलो मेरा एक और आपसे सवाल ये है कि आपने बोला कि आप ज़्यादातर मोटो व्लॉगिंग वगैरह करते हो, तो हमने इनके चैनल पे देखा है काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ज़्यादातर तो आप मोटो व्लॉगिंग के थ्रू राइड पे निकलते हो, तो आपके पास इस वक्त कौन कौन सी गाड़ियाँ हैं?
हाँ, अभी तो मेरे पास एक ही बाइक है। वैसे बहुत सारी बाइक आई और गई, उसमें से मेरी सबसे प्यारी जो बाइक थी मेरे मेहनत की कमाई, मतलब घर वालों को बिल्कुल कभी नहीं प्रेशर दिया मैंने बाइक के लिए या मुझे किसी भी सामान के लिए, खुद कमाया। एक साल मैंने इतनी सेविंग की, मैं होटल का खाना बंद कर दिया था, बाहर चाय पीना बंद कर दिया था, 10-10 रुपये जमा कर कर के मैंने 1 लाख रुपये जमा किए थे एक साल के अंदर, और उससे मैंने अपनी पहली बाइक खरीदी थी KTM Duke. सो आज मेरे पास नहीं है, बट उस दूसरी बाइक है। तो ऐसी एक और बाइक कावासाकी Z800 super bike है, वो भी आई, वो भी थी, वो भी गई। ड्रीम था एक राइड करना तो लिया और फिर वापस टाटा बाबा, क्योंकि जब वो जाएगी तब दूसरी नहीं आएगी, ऐसा माइंड सेट है। सो बाइक बहुत सारी आई गई हैं जीवन में, जो आपको पता है। अभी एक दूसरी एक्सपल्स बाइक है जिस पे आगे बहुत बड़ा प्लान है।
यस,
तो वो प्लान क्या है जल्दी रिवील हो जाएगा, आप लोग चैनल पे देखते रहना, आपको पता चल जाएगा ऑटोमेटिकली, और चैनल को जाके सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। तो चलो अब एक और इसी को कंटिन्यू करते हुए हम सवालों का सिलसिला जारी रखेंगे। तो जैसा बोला कि आपने कि आपको मोटो ब्लॉगिंग का शौक है, मोटो ब्लॉगिंग आप करते हो, तो अब तक आपने इंडिया में या फिर इंडिया के बाहर कहाँ कहाँ राइड की हुई है और उसमें से सबसे ज़्यादा मेमोरेबल या फिर इंटरेस्टिंग राइड आपकी कौन सी रही है, वो थोड़ा सा आप बता सको।
हाँ, फिर जैसे मैंने बाइक लिया, मेरी पहली बाइक ली, बाइक लेने के अराउंड 4 महीने बाद, क्योंकि बाइक लेते ही घर वाले सबसे पहले टेंशन ले लेते, बाइक ले लिया है, कितनी स्पीड चलाएगा, कब क्या हो जाएगा। तो घर वालों को सबसे पहले मैंने मनाया, उनको मेरा काम समझाया और मैंने उनको 100% गारंटी दिलाया कि मैं ऐसा बाहर कुछ भी नहीं करूँगा जिससे हमें प्रॉब्लम होगा। तो वो शॉर्ट जैसे हो गए वैसे मैं निकल गया यहाँ से बोईसर से अजमेर, राजस्थान, 1000 किलोमीटर है लॉन्ग राइड, और वो मेरा पहला लॉन्ग राइड था और वो मेरा सबसे यादगार राइड है, क्योंकि मेरा पहला लाइफ का पहला लॉन्ग राइड। ओके, थोड़ा कट कर देना ये। वो लॉन्ग राइड मैंने किया 17 घंटे में 1000 किलोमीटर, जो बहुत ही यादगार है। और वहाँ पे जब मैं जाके 2-3 वीडियो बनाए, उसमें से मेरा एक वीडियो अजमेर का जो कि I think so 9.3 million views है उस पर, तो वो मैं कभी नहीं भूल सकता उस चीज़ को। उसके बाद मैंने बहुत सारे लॉन्ग राइड किए, जैसे कि बोईसर से जो भी राइड मेरे स्टार्ट हुए बोईसर से हुए हैं। बोईसर से काठमांडू राइड किया बिहार होते हुए, काठमांडू नेपाल से फिर वापस मैं दिल्ली गया, दिल्ली से बोईसर। उसके बाद 2019 में first time solo ride Boisar से लेह लद्दाख।
ये हमने भी देखा हुआ है, बहुत इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स है।
ये सोलो राइड है मेरा पहला, मुझे कुछ पता नहीं था, बस बैग उठाया, बाइक लिया, चल गया। तो वो बहुत मेरे लिए भी एकदम अलग था। पहली बार रास्ते पे जा रहा था, अकेला था, बहुत लंबा सफ़र था, बीच में डर भी लगा था, डर भी गया था, लेकिन हिम्मत जुटा के आगे बढ़ा और आज सेकेंड टाइम ग्रुप लेके गया था। <laughs>
सो देखो, सोलो राइड भी कर रहे हैं, मतलब यार ये करने के लिए सबसे पहले तो हिम्मत चाहिए होता है, क्योंकि देखो हर किसी की बस की बात नहीं होती है, लेकिन बोलते हैं ना जहाँ पे आप हिम्मत दिखा दोगे वहाँ पे सक्सेस भी आ जाएगा।
यस,
तो वो बात से हमने बहुत सारी चीज़ सीखी है। तो यहाँ पे मैं एक और इसमें पूछना चाहूँगा कि जैसे आपने बहुत सारे राइड किए, तो कभी ऐसा हुआ आपके साथ कि राइड करते हुए कभी आप कुछ डर गए या फिर आपके साथ कुछ बुरा हुआ, कुछ इंसिडेंट्स हो गए, तो ऐसे आप कुछ शेयर करना चाहोगे?
हाँ, ऐसे दो हुए हैं एक्सीडेंट जो मुझे याद है। एक बार मैं और मेरा दोस्त केदारनाथ के लिए राइड पे गए थे और ये दोनों उसी टाइम पे हुआ था। दिवाली का टाइम था, त्योहारों में लोग कुछ ज़्यादा ही कुछ रात के टाइम पे कुछ पता नहीं कौन सी दुनिया में चले जाते, वो अलग ही चले जाते, इंसानियत भूल जाते हैं रात के टाइम पे, ये एक्चुअल है।
ओके।
तो हम एक पेट्रोल पंप पे रुके थे, तो रात के टाइम पे थे, कुछ बाइक आए, छोटी बाइक पे आए और वो अपने आप को पुलिस बताने लगे, हम पुलिस है, डॉक्यूमेंट दिखाओ, तुम कहाँ से आ रहे हो।
ओके।
Because हम थोड़े से अलग लग रहे थे, जैकेट वैकेट में, मुंबई की बाइक दिख रही थी, महाराष्ट्र की बाइक दिख रही थी।
यस।
तो वहाँ पे दिक्कत हो गया, ऐसा लगा कि ऑलमोस्ट लड़ाई हो जाएगा, क्योंकि वो पुलिस वाले लग नहीं रहे थे, वो ड्रिंक करके आए थे वहाँ पे। हम समझ गए तो हमने वहाँ पे आराम से शांति से वहाँ पेट्रोल पंप पे रुके रहे, जब वो चले गए तब हम आराम से गए। और ऐसे होते रहते, रात के टाइम पे ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है।
तो इससे एक चीज़ मुझे भी सीखने मिली है कि फॉर एग्जांपल आप कहीं पे भी जाते हो, चाहे आप व्लॉगिंग कर रहे हो, राइडिंग कर रहे हो या फिर कहीं पर्सनली फैमिली के साथ भी जा रहे हो, और अगर आपसे कोई पुलिस बन के बात कर रहा है कि मैं पुलिस में हूँ और उसने यूनिफॉर्म नहीं पहना है, तो इससे सबसे पहला हमें ये करना चाहिए कि आप उनसे उनका आईडी मांग सकते हो कि आप वाकई में पुलिस हो कि नहीं, क्योंकि हो सकता है वो कोई फ्रॉड हो, कोई लूटने आए हो आपको, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि आज के डेट में ये सब क्राइम्स होते रहते हैं आजकल।
हाँ, यस यस
तो शायद इससे ये हमें एक सीखने मिला कि आप सबसे पहले उनका आईडी मांग लो कि वाकई में वो पुलिस है कि नहीं, वो कंफर्म करो, एंड फिर वो जैसा बोलते हैं आप उनको थोड़ा सा कोऑपरेट कर सकते हो, ठीक है।
यस।
तो ये सवाल जो मैंने पूछा आपसे उसका बहुत अच्छा आपने आंसर दिया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, शायद ऑडियंस को भी पसंद आ रहा होगा ये बात, ठीक है। और आपको अगर पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक मारते जाना दोस्तों, काफ़ी अच्छा लगेगा मुझे भी, ठीक है। तो सवालों का सिलसिला को आगे बढ़ाते हैं और एक बहुत ही बेहतरीन जो सबके मन में होगा एक सवाल होगा जो हमेशा आप पूछते हो कि यूट्यूब से आप कितना अर्न कर लेते हो?
दो दो है अभी, मतलब दो बातें हैं उसकी, एक लॉकडाउन के पहले क्योंकि और एक लॉकडाउन के बाद। लॉकडाउन के पहले बहुत ही अच्छा अर्निंग था, इतना था कि मैं एक अभी के टाइम पे आईफोन 11 खरीद सकता हूँ, जो कि अभी मेरे पास यहाँ पे कहीं तो, हाँ, जो अभी मेरे पास यहाँ पे है, लेकिन ये यूट्यूब से नहीं है।
पीछे।
ओके, <laughs> पहले मैं कर सकता था, उस टाइम पे ये फ़ोन नहीं था। लेकिन लॉकडाउन के बाद मेरा ट्रैवलिंग, घूमना फिरना बंद हो गया ऑलमोस्ट। बहुत लोग, बहुत मतलब पूरे वर्ल्ड को प्रॉब्लम हुआ है इस चीज़ के वजह से, तो मैं ऐसा बोल नहीं सकता सिर्फ मुझे प्रॉब्लम हुआ है।
यस।
तो लॉकडाउन में थोड़े से मेरे थोड़े क्या पूरे ट्रैवलिंग बंद हो गए, डेली व्लॉग आना बंद हो गया, क्योंकि बहुत टेंशन में चले गए थे सब कि कैसे होगा, कैसे कमाएंगे, कैसे काम करेंगे। तो उस टाइम पे अर्निंग बोले तो मुझे 2 महीना अर्निंग आया भी नहीं था।
ओके,
हाँ, क्योंकि पूरे 30 दिन व्लॉग नहीं आए थे। अब जाके थोड़ा स्टार्ट हुआ है, तो कह सकता हूँ कि आ रहा है अर्निंग, लेकिन उतना अच्छा भी नहीं, लेकिन आ रहा है, जिससे मैं और मोटिव हो रहा हूँ कि मैं और कर सकता हूँ।
स्टार्ट हुआ। तो इससे एक चीज़ ये पता चला हमें कि अगर आप मेहनत करते हो, कंसिस्टेंसी के साथ काम करते हो, तो इससे एक चीज़ है, क्योंकि ये हमारा जो वीडियो बनाने का आज का मकसद है, जो इंटरव्यू हम ले रहे हैं, वो ये है कि आपको हम सिखा सके कि किस प्रकार आप व्लॉगिंग में जा सकते हो, यूट्यूबर बन सकते हो, या फिर मोटो व्लॉगिंग में जाना चाहो तो आप जा सकते हो। और इससे एक चीज़ और पता चल रहा है कि अगर आप कंसिस्टेंसी और मेहनत के साथ, ईमानदारी के साथ काम करते रहोगे तो आप उससे पैसे को भी जनरेट कर सकते हो, जो कि लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है।
यस,
क्योंकि आप कुछ भी काम कर लो और अगर आप उसको मोनिटाइज नहीं कर पा रहे हो तो उस काम का मतलब नहीं है, आपका मोटिवेशन अपने आप डाउन हो जाएगा।
हाँ,
जैसे भाई ने बोला कि हाँ ओके,
मैं रुकना चाहूँगा एक चीज़, जब मैं वीडियो डाल रहा था यूट्यूब पे स्टार्टिंग में, तो मुझे नहीं पता था कि यूट्यूब से पैसे कमाते, मुझे बिल्कुल नहीं पता था। मैं बस डांस के और कैंप के वीडियो डाल रहा हूँ और भी जैसे उसके बाद जैसे मालूम पड़ा व्लॉगिंग भी होता है, व्लॉगिंग के भी डालना चालू कर दिए। फिर एक मेरा दोस्त आया, मतलब हमेशा दोस्त आते जो अपने को मदद करते हैं। तो दोस्त आया, बोलता है कितना पैसा आ रहा है? मैं बोला पैसा कहाँ से पैसा? बोला यूट्यूब।
अच्छा, मतलब तब तक आपको पता नहीं था।
पता नहीं था।
ओके,
बोला पैसा कहाँ से पैसा? बोलता यूट्यूब से। बोला पागल है क्या, वो कैसे पैसे देगा मुझे, मैं तो बस अब वीडियो डाल रहा हूँ और लोग देखने के पैसे क्यों देंगे मुझे। तो उसने मुझे यूट्यूब का फंडा बताया कि कैसे लोग यूट्यूब से या फिर अदर सोशल मीडिया से कैसे पैसे कमाते हैं। तो फिर वहाँ से जैसे मुझे पता चला कि भाई यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं, तो मेरा दिमाग लगा कि भाई अब मुझे यहाँ पे 100% देना चाहिए। तो 8 महीने विदाउट अर्निंग के मैंने काम किए जी तोड़। 30 दिन, मतलब 30 दिन में 35 वीडियो में डालता था, कभी कभी दो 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 हो जाता था।
बहुत बड़ी बात है।
और मेरी पहली अर्निंग थी $106।
नियर अबाउट 8,000, 7,500।
नहीं, उस टाइम पे अराउंड कुछ 6200 रुपीज़ था उस टाइम पे, हाँ कम था।
हाँ, अच्छा, हाँ, उस टाइम पे डॉलर का रेट कम था। हाँ, कम था।
तो वो सारे पैसे तो मीन्स लाइक जैसे आया वैसे ख़त्म हो गए। और उसके बाद फिर जी जान से मेहनत चालू हो गया। बस ये है कि मैं अपने पैशन को फॉलो करते गया, ये नहीं कि मुझे पैसा कमाना और मैं कुछ और करूँ देख के, वैसा नहीं किया। लेकिन अपने पैशन से भी आप पैसे कमा सकते हो, बस मेहनत करना है।
मेहनत करना है। तो बहुत सारे इंस्पिरेशनल वर्ड्स मिले यहाँ से कि अगर आप मेहनत कर रहे हो तो आप उससे पैसे कमा सकते हो। तो हमारा जो इंटरव्यू लेने का मकसद था वो यही था कि आपको मैं बता सकूँ या कि अगर आप काम करते हो, चाहे आप यूट्यूबर बनना चाहते हो, और यूट्यूब में भी बहुत सारे कैटेगरीज है, जैसे आप जानते हो मैं भी एक यूट्यूबर हूँ, लेकिन हमारा जो कैटेगरी है वो है एडुकेशन, ठीक है। भाई का जो है वो मोटो व्लॉगिंग है, ज़्यादातर राइड्स पे जाते हैं, अलग अलग चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, व्लॉगिंग करते हैं। तो अगर आप कोई इंटरेस्टेड होगा तो डेफिनेटली इनसे सीख सकते हो, उनके व्लॉग्स जाके देख सकते हो, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने मिलेगी। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ पता चला कि आप इससे पैसे भी अर्न कर सकते हो, लेकिन कब होगा, जब आप उस पर मेहनत करोगे, कंसिस्टेंसी के साथ काम करोगे तो ही वो पॉसिबल होगा। नहीं तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ऐसा लगता है कि जस्ट स्टार्ट कर दो, वीडियो बना लो और हाँ।
हाँ जस्ट, हाँ मीन्स लाइक ऐसा बहुत एक्सीडेंट हुआ है मेरे साथ, तो बहुत हुआ है। मीन्स लाइक 2 वीडियो डाला और बुलेट भैया 2 वीडियो डाल दिया है, थोड़ा इसको प्रमोशन कर दो ना। अब मैं उसे क्या बोलूँ, मैं मेरी जर्नी खुद 8 महीने की है, मैंने 8 महीने में कंटिन्यू 30-30 ब्लॉग डाले हैं तो जाके स्टार्टअप हुआ।
यस।
और लोग 2 ब्लॉग में ही थक जाते हैं और दूसरे के सामने बोलना चालू कर देते कि भैया कर दो हमें सपोर्ट। तो सबसे पहले तो आप खुद मेहनत करो, कंटिन्यू व्लॉग बनाओ या जो भी वीडियो बनाओ, 100 वीडियो कंप्लीट करो और खुद आके देखो कि आपका कौन सा वीडियो लोग पसंद कर रहे हैं। आप खुद समझ जाओगे कि हमें क्या करना है इसके ऊपर।
मतलब सबसे पहले आपको खुद काम करना पड़ेगा। जब आप काम करोगे तो ऑटोमेटिकली आप ग्रो करते चले जाओगे और एक टाइम आएगा कि आपका भी मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा और आपको भी जो मनी है वो आता रहेगा, रेवेन्यू जनरेट होता रहेगा, ठीक है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट सवाल की तरफ। तो एक थोड़ा सा पर्सनल सवाल है, थोड़ा सा, तो शायद कुछ बच्चे भी शायद पूछना चाहेंगे और आप तो हमारे फ्रेंड जैसे हो तो मेरा भी पूछना फर्ज बनता है।
यस, हाँ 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 हाँ
तो सवाल ये था कि क्या आपकी शादी हो गई है?
ना, ऐसा तो मन बोल रहा है बोलने के लिए, ना बोलूँ, लेकिन मेरे खुद चैनल पे मेरे शादी वाले ब्लॉग थे जो अभी नहीं है, बट आ जाएंगे वो जल्दी। कुछ कॉपीराइट का इशू आ गया था इसलिए वो बंद पड़ा है, तो जल्दी आ जाएंगे। मेरी शादी अभी जस्ट अराउंड 2 महीना पहले हुई है और हो गया है बस अभी तो।
विश कर देना, कॉन्ग्रेचुलेशंस विश कर देना शादी के लिए।
<laughs>
<laughs> ठीक है, तो चलो ठीक है, ये तो पर्सनल सवाल हो गया, लेकिन और आगे मैं बढ़ाना चाहूँगा कि आपका यूट्यूब का जर्नी काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा है, लेकिन मैं आपसे एज ए मेंटोर यहाँ पे समझ लो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि हमारे स्टूडेंट आपको तो एक आइडल मान के या फिर आपको एक मेंटोर मान के आपके वीडियोस देखेंगे जाके कि वो भी सीख पाए।
हाँ।
तो मैं ये आपसे एक आस्क करना चाहूँगा, पूछना चाहूँगा कि क्या आप हमारे बच्चों को कुछ ऐसे टिप्स दे सकते हो कि शुरुआत में आप अगर ब्लॉगिंग स्टार्ट करना चाहते हो या फिर मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट करना चाहते हो या फिर एक यूट्यूब जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो, तो इनिशियली क्या करना चाहिए, तो वो थोड़ा सा आप टिप्स दे सकते हो।
सबसे पहली बात तो कि पैसे देख के यूट्यूब पे बिल्कुल मत आना कि भाई यूट्यूब से इतना पैसा मिलता है चलो हम भी चालू करते हैं और कुछ भी वीडियो बनाते हैं डालते हैं, ये सोच के तो बिल्कुल मत आना। ओके, अगर आप एक्चुअल में इंटरेस्टेड हो यूट्यूब में आना और कुछ लोगों को बताना, जैसे कि सर ने किया स्टार्ट। ओके, सर ने जो स्टार्ट किया था, इनका जो टीचिंग चैनल है एकदम स्टार्टिंग में बहुत ये हुआ था, आज जाके पाए हैं, मतलब आज जाके उनको वो लेवल मिला है, रिस्पेक्ट मिला है जो आज हम यहाँ कर रहे हैं। तो इनसे आपको पता चल जाएगा कि कैसे, मतलब इनको इंटरेस्ट था कि मेरे वजह से बहुत सारे बच्चों का फ़ायदा हो, जो उनको जिनको स्टडी मिले, तो इन्होंने स्टार्ट किया। तो यूट्यूब ऐसा है कि कोई चीज़ें आप ज्ञान दे सकते हो, नॉलेज दे सकते हो, कुछ नया नया दिखा सकते हो, कुछ नई बातें बता सकते हो, तो आप कर सकते हो। ऐसा नहीं कि भाई कुछ भी किया और बता दिया तो फिर बिल्कुल नहीं, 2-3 में मज़ा आएगा लेकिन बाद में फिर आप खुद बंद कर दोगे।
तो क्लैरिटी के साथ उन्होंने बोला एंड मैं भी यहाँ पे थोड़ा सा इसमें रोशनी डालना चाहूँगा कि अगर आप कोई भी काम करो लेकिन इनिशियली आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगा, उस पर आपका जो स्किल्स होंगे वो नए नए स्किल्स को भी अडाप्ट करने पड़ेंगे, सीखने पड़ेंगे, तो ऑटोमेटिकली आप एक ना एक दिन सक्सेसफुल इंसान बन जाएंगे।
यस,
मैंने भी अपनी जर्नी जो शुरुआत की थी, मेरे को भी लगभग 8 महीने लग गए थे एंड कोइंसिडेंटली इनको भी 8 महीने लगे थे। <laughs> तो मुझे भी याद है कि 8 महीने के बाद जाके मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ था। तो 8 महीने कंसिस्टेंटली रोज 5-5 वीडियोस में डालता था, तब जाके वो रिजल्ट सामने आया है। और आज के डेट में आपके प्यार से 6 लाख की जर्नी, 6 लाख की सब्सक्राइबर्स का माइलस्टोन हमारे चैनल jrtutorials पे कंप्लीट होने वाले, ठीक है। तो शायद ये वीडियो आते आते तब तक कंप्लीट भी हो जाएंगे। तो thank you so much for that. And इसी के साथ फिर हमारा ये जो इंटरव्यू सेशन है इसको मैं समाप्त करना चाहूँगा। बहुत ही अच्छा लगा आपसे आज बात करके एंड बहुत ही आपसे कुछ मोटिवेशन भी मुझे भी मिला है।
मुझे भी।
एंड उम्मीद करता हूँ कि हमारे जो बच्चे इस वक्त देख रहे हैं, क्योंकि ये बच्चे का जो एज ग्रुप है ज़्यादातर जो है वो सब टीनेज वाले स्टूडेंट्स है, तो ये हमेशा से सोचते होंगे कि हम कुछ एक्स्ट्रा भी करें पढ़ाई के अलावा।
Yes yes yes
तो आज आपसे उन्होंने बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें सीखी होगी और उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको बहुत मजा आएगा आज का इंटरव्यू सेशन देख के।
yes.
तो फाइनली जाते जाते आप कुछ दो लाइन में अगर बच्चों को मोटिवेट करना चाहोगे तो जरूर से।
ओके, सो जितना अच्छा ये इंटरनेट है उतना बुरा भी है। ओके, तो आज के टाइम में मतलब लॉकडाउन ने तो बहुत ही ये कर दिया, लोगों का सिस्टम भी बदल दिया, हर बच्चे के हाथ में मोबाइल आ चुका है, इंटरनेट आ चुका है, तो उसका कोई गलत यूज़ ना करे, हमेशा अच्छी चीज़ के लिए यूज़ करे। ओके, और यूट्यूब, सिर्फ यूट्यूब से ही आप अर्निंग नहीं कर सकते, because of और भी बहुत सारे सोशल मीडिया है जहाँ पे लोग अब सोशल मीडिया पे एक्टिव हो चुके हैं। तो थोड़ा सा आप भी गूगल कर लो कि आप कैसे कर सकते हो, सिर्फ यूट्यूब बना के, सिर्फ ब्लॉग बना के ही नहीं, और भी बहुत कुछ है इंटरनेट पे, बहुत कुछ है, बस आपको गूगल करना है और फिर काम में लग जाना है।
ओके, तो thank you so much sir. And last but not the least, यहाँ पे मैं वही बोलना चाहूँगा कि सर ने जैसे बोला कि मुझे भी आपको यही बताना है कि हमने ये चैनल जो JR Talks open किया हुआ ये इसीलिए किया था कि आपके अंदर हम कुछ एक्स्ट्रा स्किल्स डेवलप कर पाए, क्योंकि हम jrtutorials पे आपके लिए सिलेबस वीडियोस अपलोड करते हैं जो आपके स्टडी रिलेटेड होती है, लेकिन इसके अलावा दुनिया में ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि यूट्यूब हो गया, और भाई ने जैसे बोला कि यूट्यूब के अलावा there are so many other field जिसमें आप अगर मेहनत करोगे तो आप अच्छे से पैसे कमा सकते हो और आप सक्सेसफुल और फेम भी पा सकते हो।
यस।
ठीक है, तो जरूर से इंप्लीमेंट करना, हमारे चैनल पर और भी ऐसे वीडियोस आते रहेंगे, कंटिन्यूसली प्यार देते रहना। इसी के साथ आज का हमारा जो इंटरव्यू सेशन है समाप्त होता है। Thank you so much for watching this video. जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.